Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में हम IPC के ऐसे सेक्शन के बारे में बात करने वाले हैं जो ये कहता है कि अगर किसी व्यक्ति को 10 या फिर उससे ज़्यादा दिन के लिए कहीं पर रोक कर रख दिया जाता है या कहीं पर बंद कर दिया जाता है तो उसमें कितने साल तक की सज़ा मिलेगी और ये धारा कौन सी है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति को उसकी मर्जी के बिना किसी जगह पर रोक कर रख दिया जाता है या बंदी बनाकर रख लिया जाता है तो ये उसके मौलिक अधिकारों का हनन माना जाता है। अगर किसी व्यक्ति को इस तरह से किसी जगह पर रोक कर रख लिया गया है तो ये अपराध होगा, मगर किस धारा के तहत और इसमें कितने साल की सज़ा होगी, आइए जानते हैं। Indian Penal Code 1860 के सेक्शन 344 की डेफिनेशन की बात करें तो अगर किसी व्यक्ति को उसकी मर्जी के बिना किसी जगह पर हम 10 या 10 से ज़्यादा दिनों के लिए रोक कर रख लिया जाता है तो ऐसा करने वाला व्यक्ति IPC के सेक्शन 344 का क्राइम करता है। इस क्राइम के लिए ये ज़रूरी नहीं होता कि उस व्यक्ति के साथ ज़बरदस्ती की जाए या फिर उसे डरा धमकाकर कहीं पर रोका जाए। उसे झूठ बोलकर भी रोका जा सकता है या किसी चीज़ का लालच देकर भी किसी कमरे में बंद रखा जा सकता है। कोई भी कंडीशन हो सकती है। अगर किसी व्यक्ति के साथ ऐसा किया जाता है तो ये उसके मौलिक अधिकारों का हनन होगा और IPC के सेक्शन 344 का अपराध होगा। तो IPC का सेक्शन 344 कितने साल की सजा का प्रोविजन करता है? इस क्राइम में दंड प्रक्रिया संहिता 1973 के सेक्शन 320 क्लॉज 1 के अंतर्गत समझौता किया जा सकता है। ये एक संज्ञेय अपराध है और कॉग्निजेबल अपराध भी है। इसमें जमानत भी ली जा सकती है। इसकी सुनवाई किसी भी मजिस्ट्रेट के कोर्ट में की जाती है और अगर हम सजा की बात करें तो इस अपराध के लिए अधिकतम 3 साल की सजा और जुर्माना या फिर दोनों हो सकते हैं। तो ये था IPC का सेक्शन 344। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।